मेरे प्यारे दर्श को स्वागत है आपका हमारे चैनल पर साथियों आज हम बताने वाले हैं कि घर में चुहे और चछुंदर का होना है शुब ऐसे मिलते हैं मा लक्ष्मी की कृपा के संकेत अगर आप ये सारी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो वीडियो को अंग तक जरूर देखिए वास्तु शास्त के अनुसार चुहे और चछुंदर का घर में आना कई शुब अशुब संकेत देता है ये संकेत धन, संपत्ति, सेहत, दुश्मनों से जुई एहम बाते बताते हैं घर में इन जीवों का निकलना, बिल बनाना या अजीब हरकते करना कई तरह के शुब अशुब संकेत देता है ये तो हम सभी जानते हैं कि घर में रखी हर एक चीज का वास्तु में काफी महत्व होता है वास्तु के अनुसार घर की सभी चीजे परिवार की आर्थिक स्थिती पर भी प्रभाव डालती है घर में छोटे मोटे कियों, कंतकों का निकलना या बाहर आना आम बात होती है इसमें चुहे, छिपकली, चचुंडर, लाल चीटी, काली चीटी आदी भी शामिल है घर में इन जीवों का निकलना, बिल बनाना या अजीब हरकते करना कई तरह से शुब अशुब संकेत देता है वास्तु शास्त में इन जीवों से मिलने वाले संकेतों के बारे में विस्तार से बताया गया है वही वास्तु शास्त के अनुसार घर से निकलते वक्त चुहे का दिखना अशुब माना जाता है आए जानते हैं कि वास्तु शास्त के अनुसार घर में चुहे और चचुंदर का आना कैसे संकित देता है घर में चुहों का होना धर्म शास्त के अनुसार चूहा भगवान गनेश का वहन होता है इसलिए चूहे को शुब माना जाता है धर में चूहों का होना सामान्य बात है इनसे कोई बड़ा नुकसान भी नहीं होता है घर में अचानक चुहों की संख्या बढ़ना या घर में चुहों द्वारा बड़े-बड़े बिल बनाना अच्छा नहीं माना जाता है ऐसा होना इस बात का संकेत देता है कि आपके दुश्मन आपको बड़ा नुकसान पहुचा सकता है चुहों का रात के समय आवाज करना भी अशुद माना जाता है ये किसी अन्होनी घटना की ओर इशारा देता है वही चुहों की संख्या में बहुत ज्यादा वृद्धी होना गरीबी आने का संकेत होता है चुहों द्वारा चीजों को बार बार कुतरना जीवन में सुक सम्रुद्धी में कमी आने का संकेत होता है धर में बहुत सारे चुहों का होना बीमारी होने की ओर इशारा देता है किसी भी स्थिती में चुहों को मारना नहीं चाहिए उन्हें घर से बाहर कर देना चाहिए वरना गनपती नाराज हो जाते हैं और जीनम में मुसीबते देते हैं घर से निकलते वक्चुहों का दिखना अशुब माना जाता है घर में चछुंदर का होना चछुंदर को मा लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है धर में चचुंदर का होना शुब संकेत होता है यह धर की सुक सम्रिद्धी बढ़ने का इशारा होता है अगर खास्तोर पर शाम के समय चचुंदर धर में प्रवेश करें तो यह बहुत ही शुब होता है इसका मतलब होता है कि आपको बड़ा धन लाब होने वाला है ध्यान रखे की चचुन्दर कभी भी भूखी न रहे उसके लिए थोड़ा भोजन डालते रहे इस बात ध्यान रखे की चुहे या चचुन्दर किसी को काटे नहीं अगर चचुन्दर किसी व्यक्ति के चक्कर लगाता है को इसका अर्थ है कि उस व्यक्ति को भविश्य में कोई बड़ालाब होने वाला है दिवाली की रात यदि छच्छुंदर दिख जाए तो उस व्यक्ति की किस्मत खुल जाती है जिस व्यक्ति के घर के चारों तरफ घून जाता है तो उस घर की सारी विपत्ती टल जाती है मेरे प्यारे दर्श को आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए ग्यानवर्धक जानकारी के साथ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें